नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
शुक्रवार आठ मार्च दो हज़ार चौबीस, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत उन्नीस सौ पैंतालीस, हिजरी संवत चौदह सौ पैंतालीस, मुस्लिम मास सावान छब्बीस, अयन उत्तरायण, ऋतु बसंत, मास फाल्गुन पक्ष कृष्ण।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि त्रयोदशी जय संज्ञक तिथि रात्रि नौ अठावन तक, तदंतर चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि है। त्रयोदशी तिथि में जनेऊ को छोड़कर यात्रा, प्रवेश, क्रियारंभ, वस्त्रालंकार, युद्ध तथा अन्य मांगलिक और घरेलू कार्यादि शुभ होते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी में शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं कहे गए हैं।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र श्रवण चर्व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र पूर्वाहन दस इकतालीस तक, तदुपरांत धनिष्ठा भी चर्व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। श्रवण नक्षत्र में देवालय, देवस्थापन, घर पुष्टता, कारीगरी, मांगलिक जनेऊ, विद्यारंभ, वाहन व मशीनरी प्रारंभ आदि कार्य शुभ होते हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है ये भी आपको बताते हैं।
योग शिव नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि बारह छियालीस तक, तदुपरांत सिद्ध नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से पूर्वाहन दस इकतालीस तक है। करण गर नामकरण पूर्वाहन ग्यारह उनतालीस तक, इसके बाद रात्रि नौ अट्ठावन तक वणिज नामकरण, तदंतर भद्रा संज्ञक विष्टि नामकरण है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज प्रदोष व्रत, महाशिवरात्रि व्रत, वैद्यनाथ जयंती, कृति वासवेश्वर दर्शन व पूजन, चतुर्दशी ज्योतिर्लिंग पूजा, विश्व महिला दिवस तथा पंचक रात्रि नौ बीस से प्रारंभ।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा मकर राशि में रात्रि नौ बीस तक, तदुपरांत कुंभ राशि में रहेगा। दिशाशूल शुक्रवार को पश्चिम दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से पूर्वाहन साढ़े दस से दोपहर बारह बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज श्रवण नक्षत्र में विवाह, वाहन क्रय करना, मशीनरी प्रारंभ, द्विरागमन, चौल मुंडन, कर्ण वेद, हल प्रवहन, सगाई, नामकरण व अन्नप्राशन के तथा कृपा आरंभ का धनिष्ठा नक्षत्र में शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िया सूर्योदय से पूर्वाहन ग्यारह दस तक क्रमशः चरलाभ व अमृत, दोपहर बारह अड़तीस से दोपहर बाद दो पाँच तक शुभ तथा शाम पाँच बजे से सूर्यास्त तक चर के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बाद बारह चौदह से दोपहर एक एक तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम खो, ग, गी, गु, गे आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। रात्रि नौ बीस तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मकर व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि कुंभ है। मकर व कुंभ दोनों राशियों के स्वामी शनिदेव हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। सामान्यतः ये जातक धनी, विवेकी, विद्वान, धर्मपरायण, राग विद्या, ज्योतिष व गणित में रुचि रखने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय पच्चीस वर्ष की आयु के बाद प्रायः होता है। मकर राशि वाले जातकों को कुछ पारिवारिक विवाद से गुजरना पड़ सकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखना हितकर है।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।